नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मनोज और आप लोग देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel study point. तो संस्कृत का प्रैक्टिस सेट आपके लिए लेकर आया हूँ गाइज, और आप जो है ना इसमें सारे के सारे प्रश्न सही कीजिएगा, ठीक है। और बाद में आपका स्कोर क्या रहता है वो आप लोगों को बताना है, मेंशन करना है। तो चलिएगा स्टार्ट करते हैं हम लोग आज की वीडियो। और आप लोगों ने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 67 से बात करेंगे हम लोग। देखिएगा जिन लोगों ने लैंग्वेज में इंग्लिश की जगह संस्कृत को लिया है तो गाइज उनके लिए वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। घनश्याम है में जो समास होगा वो कौन सा समास होगा, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। और देखिएगा हिंदी में भी ऐसा क्वेश्चन आपका आ सकता है। घनश्याम है यानी कि यहाँ पर देखिएगा आपका आंसर हो जाएगा कर्मधारय समास। कौन सा होगा? कर्मधारय। अगर मैं घनश्याम है कि विग्रह करूँ, घन ईव श्याम है, ठीक है, घन ईव है श्याम है, तो क्या हो जाएगा? घनश्याम है। या हम लोग कहेंगे कि कर्मधारय समास किसको कहते हैं, सबसे पहले हमारे दिमाग में यह आती है। देखो जिस समास में उपमान का पहले प्रयोग हो, ठीक है, उसे उपमान पूर्व पद पर हम लोग क्या बोलेंगे? कर्मधारय समास कहेंगे, ठीक है। हाँ जी, चलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, सिक्का को संस्कृत में क्या कहते हैं? सिक्का को संस्कृत में क्या कहा जाता है? बेहतरीन प्रश्न आपका। इसका आंसर होगा नाड़कम, यानी कि पहला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर तीन आज की वीडियो का, सचल दूरभाष को हिंदी में क्या कहते हैं? टेलीफोन, मोबाइल, टेलीविजन या आकाशवाणी। सचल दूरभाष को, ठीक है, देखिएगा इसको बोलते हैं मोबाइल। बहुत अच्छा प्रश्न है आपका ये। सचल दूरभाष को हिंदी में कहते हैं। आप लोगों को नहीं पता होगा किसी को कि भी मोबाइल को जो है हिंदी में क्या कहते हैं, तो सचल दूरभाष इसको कहते हैं, ठीक है। और टेलीविज़न को संस्कृत में दूरदर्शन, दूरदर्शन, दूरदर्शनम कहते हैं, ठीक है। एक आपका चैनल आता था दूरदर्शन का, ठीक है। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें हम लोग, शरीर के किसी अंग के विकार में कौन सी विभक्ति लगती है? षष्ठी, सप्तमी, चतुर्थी और तृतीया, यानी कि शरीर के किसी अंग के विकार में कौन सी विभक्ति लगती है? बेहतरीन प्रश्न आपकी स्क्रीन पर होगा, चलेगा, बेहतरीन प्रश्न है। तृतीया विभक्ति लगती है, ठीक है। देखिएगा जिस अंग में विकार हो उसमें जो लगती है आपके तृतीया विभक्ति लगती है, जैसे कि देवदत्त है, ठीक है। काफी सारे उदाहरण हैं आपके, अगर मैं इसको बताना चाहूँ तो क्या बताऊँ। देखो एक एग्जाम्पल मैं आपको बता रहा था, देवदत्त है, देवदत्त है, अक्षणा कर्ण, ठीक है, यानी कि देवदत्त जो है एक आंख का काना है। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करूं मैं, वह का उच्चारण स्थान क्या होगा? वह का उच्चारण स्थान क्या होगा? सेवेंटी वन की बात करेंगे हम लोग यहाँ पर। वह कंठ तालु, दंतोष्ठ, कंठोष्ठ एवं ओष्ठ। वह यहाँ पर देखिएगा कंठोष्ठ नहीं होगा, कुछ लोग यहाँ पर आ, सी ऑप्शन भी लगा सकते हैं, मैं आपको बता दूं दंतोष्ठ इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, यानी कि इसमें जो है कंठ तालु से भी यूज हुआ है, ए आई का कंठोष्ठ से होता है। ठीक है, यहाँ पर आपसे पूछा है वह का, तो इसलिए आपका हो जाएगा दंतोष्ठ। ठीक है, कंठोष्ठ से किसका होता है आपका? ए आई का होता है कंठोष्ठ का। वैसे तो आप लोगों ने मेरी वीडियो देखी होगी हिंदी की, तो उसमें सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी आपको। यण प्रत्याहार के अंतर्गत वर्ण होगा, यण प्रत्याहार के यह पहला ऑप्शन ही सही है आपका। 99 का संस्कृत शब्दात्मक रूप क्या होगा? ठीक है, संस्कृत में निन्यानवे को क्या कहते हैं? सिंपल लैंग्वेज में अगर मैं बात करूं, इसका सही आंसर होगा जी, कौन सा ऑप्शन होगा? यहाँ पर देखिए मैं आपको बता देता हूँ, ऑप्शन नंबर आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पर। ठीक है, नवनवति ही, यानी कि आंसर होगा बी ऑप्शन। बेहतरीन प्रश्न का ये आपका देखिएगा, क्या कहते हैं संस्कृत में जो है आपसे पूछ सकता है गिनतियों को, नवनति। ठीक है, अगर मैं बात करूं नवति ही, पहला ऑप्शन जो है आपका नवति का क्या होगा, यानी कि नवति को कहते हैं नब्बे, ठीक है, नाइन्टी कहते हैं, इसको कहते हैं एट्टी नाइन। ठीक है, चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन की हम लोग बात करें। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, मलहारम का अर्थ क्या होता है? पहलवान, मल्ल युद्ध, वर्षाकालीन एक राग, इनमें से सभी। बेहतरीन प्रश्न है आपका, इसका होता है वर्षाकालीन एक राग। जी यहाँ पर आंसर होगा तीसरा ऑप्शन। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर होगा, मत शब्द में विभक्ति और वचन। तो ऐसे प्रश्न आपके ज़्यादा पूछे जाते हैं विभक्ति और वचन वाले, तो आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा। जी मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर होगा पंचमी विभक्ति एक वचन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्यम पुरुष से संबंधित सर्वनाम क्या है? मध्यम पुरुष से संबंधित सर्वनाम क्या होगा? 76 की बात करेंगे, मध्यम पुरुष से संबंधित सर्वनाम जो है युष्मत है, युष्मत, यानी कि यहाँ पर पहला ऑप्शन हो जाएगा। क्वेश्चन बनेगा आपका यहाँ पर कि कालिदास विचरित प्रथम नाटक कौन सा है? ठीक है, कालिदास ने पहला नाटक जो है कौन सा लिखा था? ठीक है, यहाँ पर चार ऑप्शन आपके समक्ष हैं, देख लीजिएगा कौन सा ऑप्शन आपको लग रहा है यहाँ पर।
सही ऑप्शन होगा मालविकाग्नि मित्रम, यानी कि बी ऑप्शन सही आंसर होगा। शब्द कितने प्रकार के होते हैं दोस्त? शब्द कितने प्रकार के होते हैं? 78। शब्द जो है पांच प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं? पांच प्रकार के होते हैं। संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, अव्यय और क्रिया। संस्कृत में विभक्तियां होती हैं, तो संस्कृत में जो सात विभक्तियां होती हैं, ठीक है, सात विभक्तियां। इकारांत स्त्रीलिंग नदी शब्द का द्वितीय विभक्ति बहुवचन का रूप क्या होगा? इकारांत की बात कर रहे हैं हम लोग, ठीक है। नदी इकारांत स्त्रीलिंग जो है शब्द के द्वितीय विभक्ति बहुवचन का रूप है, ठीक है, नदी, यानी कि जहां पर जो आंसर होगा पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। चलेगा, नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। देवदत्त ग्राम है गच्छति का कर्मवाच्य में रूपांतरण क्या होगा? देवदत्त है ग्राम है ग्रामम गच्छति। क्वेश्चन नंबर इक्यासी ये होगा, इसका जो आंसर होगा देवदत्तेन, ठीक है, देवदत्तेन ग्रामे गम्यते, ग्रामे गम्यते, बी ऑप्शन सही होगा आपका। एंड दीपावली प्रकाश्य पर्वम अस्ति, रेखांकित पद की विभक्ति आपको बतानी है, यानी कि प्रकाश्य की जो है विभक्ति बतानी है। इसमें होगा षष्ठी, सी ऑप्शन। अगला प्रश्न आपका, खादितुम में कौन सा प्रत्यय है? खादितुम में कौन सा प्रत्यय है? तुमुन प्रत्यय है, तुमुन कौन सा है? तुमुन प्रत्यय है यहाँ पर। और ये ये वाला क्वेश्चन ज़्यादा पूछा जाता है आपसे। वृक्षात पत्राणि पतंती, अब जो रेखांकित है यानी कि वृक्षात है, इसमें जो है आपको कारक में विभक्ति बतानी है, ठीक है, चलेगा। यानी कि इसमें क्या हो रहा है, वृक्ष से पत्ते गिर रहे हैं, तो इसमें आंसर क्या होगा आपका? क्वेश्चन नंबर चौरासी, सही आंसर हो जाएगा आपका अपादान कारक में पंचमी विभक्ति। निज शब्द का विलोम क्या होगा? निज शब्द का विलोम क्या होगा? जी पर होगा इसका आंसर, क्या होगा? पर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, चाचा को संस्कृत भाषा में क्या कहते हैं? 86 सही आंसर होगा पितृव्य है, यानी कि पहला ऑप्शन। लक्ष्मी पूजनम में समास कौन सा होगा? 87 लक्ष्मी पूजनम, तो तत्पुरुष समास यहाँ पर सीधा सा आंसर आ रहा आपका, क्या आ रहा? तत्पुरुष समास। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर होगा, वसुधैव का संधि विच्छेद क्या होगा? वसुधैव का, ठीक है, अगर मैं संधि विच्छेद की बात करूं वसुधा प्लस एव, यानी कि बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, तलवार शब्द का पर्यायवाची नहीं है, नहीं है, तलवार शब्द का पर्यायवाची जो है अटारी नहीं है दोस्तों, यहाँ पर फोर्थ ऑप्शन आपका लिखा हुआ है, अटारी नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, आ, नमंती धातु रूप का लकार कौन सा होगा? ये आंसर आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। क्वेश्चन नंबर नब्बे का आंसर क्या होगा आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा। तो वीडियो कैसी लगी और लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। Thank you so much, bye bye, take care.